नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV की खास पेशकश Khas Mulaqat में। मैं हूं Kriti Mishra और आज मेरे साथ हैं बेहद खास मेहमान Harivansh जी, Rajya Sabha के उपसभापति। Harivansh जी, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV पर।
बहुत बहुत धन्यवाद कृति जी।
Rajya Sabha के सभापति के तौर पर आपकी दूसरे कार्यकाल की शुरुआत हो रही है। आपके पहला जो कार्यकाल था वो 9 अप्रैल को ख़त्म हुआ क्योंकि आपका जो टर्म था एज Rajya Sabha एमपी वो ख़त्म हो गया था। दूसरे कार्यकाल में आपकी क्या प्राथमिकताएं हैं?
दरअसल उपसभापति के रूप में मेरा कार्यकाल 9 अप्रैल को ख़त्म हुआ। मैं दोबारा सांसद बनकर के पुनः आया और पूरा पुनः पूरे सदन ने, माननीय प्रधानमंत्री जी ने और सभी दल के नेताओं ने जिस तरह से आ, हमें समर्थन दिया, मैं मेरे पास शब्द नहीं है सबके प्रति आभार के लिए। मैं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन रेड्डी जी, आपके उड़ीसा के मुख्यमंत्री हमारे माननीय नवीन पटनायक जी, उनके सभी सांसदों समेत लगभग बहुत सारे दलों के लोगों ने आ, पहले से समर्थन की बात कर रखी थी। आ, मैं सबके प्रति पक्ष और विपक्ष आभारी हूँ कि उन्होंने पुनः मुझे आ, इस फ़र्ज़ को पूरा करने के योग्य समझा। आ, मेरी प्राथमिकताएं उस रूप में या किसी चेयर की प्राथमिकताएं नहीं होती, प्राथमिकताएं देश की होती हैं। देश की प्राथमिकताएं, वो सारे सवाल संसद में बेहतर ढंग से उन पर चर्चा हो, उनका जो हमारे माननीय चेयरमैन साहब बहुत अच्छी तरह से एक बात कहते हैं, government proposes, opposition opposes, house disposes, यानी संसद अपने काम का निष्पादन समय से करे, बेहतर बहस हो, श्रेष्ठ बहस हो, ये एक आसन को सुनिश्चित करना पड़ता है। मेरी यही भूमिका होगी। और बाकी हमारी भूमिका तो माननीय हमारे चेयरमैन साहब, सभापति जी, जो देश के उपराष्ट्रपति भी हैं, वो हमारी जो बिजनेस एडवाइजर एडवाइजरी कमेटी है, सरकार के जो बिल्स आते हैं, विपक्ष के लोग जो मिलकर तय करते हैं, वो सारे मुद्दे होते हैं, उनका बेहतर निष्पादन हो सके, वो काम कहीं रुके नहीं, उस पर सदन निर्णय करे, पक्ष या विपक्ष में वो सदन को तय करना है। हमें वह माहौल फैसिलिटेट कराना है कि वो काम अच्छी तरह से हो। निश्चित तौर पे जैसे पहले मैं करता था, उसमें सबके सहयोग से मैं पुनः वही काम करूँगा।
सर, लेकिन जब आपका पहला कार्यकाल था और अब दूसरे कार्यकाल के बीच में दुनिया बदल चुकी है, कोविड 19 ने पूरी दुनिया में ऐसा बदलाव लाया है जो हमने कभी नहीं सोचा था। Rajya Sabha की प्रोसीडिंग्स की अगर बात करें तो संसद के इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा है कि जो सदस्य हैं वो Rajya Sabha के चेंबर, गैलरीज और LoK Sabha के चेंबर में भी बैठेंगे। ऐसे में प्रिसाइड करना ये कितना बड़ा चैलेंज है?
ये एक अभूतपूर्व परिस्थिति की देन है।
और कृति जी, आपने देखा होगा कि पूरी दुनिया की जीवन पद्धति बदल चुकी है। किस रूप में इस चीज़ का असर पूरी दुनिया पर हुआ है, आवागमन बंद, जो एक ज़माने में 91 वगैरह में कहा था डेथ ऑफ डिस्टेंस, दुनिया ग्लोबल गांव बन गई। आज देखिए लोगों का आना जाना बंद था, सारी सुविधाएं होते हुए, फ्लाइट्स का ऑपरेशन बंद था, ट्रेनों का आना जाना बंद था, इतनी सारी मतलब आधुनिक प्रगति के बावजूद दुनिया को गांव हमने मान लिया था, वो संपर्क बन गए थे, वो सब कुछ बंद है। जीवन पद्धति हमारी बदल चुकी है, शिक्षा की पद्धति बदल चुकी है, तो पूरा समाज और व्यवस्था बदल चुकी है। इकोनॉमी की हालत आप देख रही हैं, उस पर किस रूप में पूरी दुनिया में असर है। और आप गौर करिएगा, सबसे पहले सबसे समर्थ देशों पर इसका गहरा असर पड़ा। दुनिया के जो सबसे समर्थ देश हैं, उस रूप में भारत ने तो बड़ी चुनौती के साथ इसको, आ, इसका सामना किया है। तो ये पूरी दुनिया को इसने प्रभावित किया है। और संसद तो इसी जीवन, इसी समाज का हिस्सा है, तो संसद पर तो उसका असर पड़ना ही है। और हमारी व्यवस्था में आप देखें, नई पार्लियामेंट भी बनने की बात चल रही है, जो पार्लियामेंट बिल्डिंग है वो अंग्रेजों के ज़माने की है, उसकी कितनी सारी व्यवस्थाएं हैं, किस रूप में कहाँ बिजली के वायरिंग वगैरह किस रूप में दिखाई देते हैं, कितने पुराने, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो एक तो वैसे ही जर्जर स्थिति में थी, हमने कभी पहले सोचा नहीं कि आज़ाद देश का एक फ्यूचरिस्टिक पार्लियामेंट कैसा होगा जिसमें एक साथ 700, 800, हजार लोग बैठ सकें। वो तो इस सरकार ने प्लान किया है। तो ये सारी पुराने इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर इस अभूतपूर्व चुनौती के बीच चलना, पार्लियामेंट इस रूप में बुलाना, यही बड़ा एक मैं मानता हूं कि सफल काम हुआ है। अब ये कोई भी नया काम होता है तो उसकी परेशानियां पहले दिखाई देती हैं, उसे इंसान सीखता है, फिर उसको ठीक करता है। तो निश्चित रूप से जो व्यवस्था अभी संसद की आप देख रही हैं, जैसे बैठ बैठने की व्यवस्था हुई है <clears throat> और जिस तरह की सारी एक तरह से टेक्निकल अरेंजमेंट्स हैं, उसमें अगर कहीं पर हिच पैदा दिखाई हो रहा है या कहीं कोई प्रॉब्लम दिखाई दे रही है तो उसको ड्यू कोर्स में एड्रेस किया जाएगा। लेकिन अब वो पूरा समय नहीं मिल पाएगा, तो कम समय में सारे सदस्यों को समझना होगा कि देश की प्रायोरिटी क्या है, हम उसके अनुसार बात करें। तो कम समय में हम कैसे काम कर सकें, इन परिस्थितियों में यही रास्ता है। और आप देखिए, जीवन का एक ध्रुव सिद्धांत है जिसमें हम सब पढ़ते थे, देश काल और परिस्थितियां। देश काल समझ लीजिए, मतलब माहौल से एक बड़े संदर्भ में, काल यानी जो महाभारत में कहते हैं कि टाइम is immemorial, उससे बड़ा कोई चीज़ नहीं होता है। और परिस्थितियां क्या, सर्कमस्टेंसेस क्या, सर्कमस्टेंसेस क्या, उसके अनुरूप ही कोई चीज़ होगी।
तो आज जो कोरोना का माहौल है, इसमें दुनिया एक अभूतपूर्व संकट में जी रही है। हमारा जीवन हो गया। हम अपने घर में अगर कोई बाहर से आ जाता है तो दूसरे कमरे में वो रहता है दस दिन, ये हालत है। तो पूरी जीवन पद्धति को बदल दिया है। और मैं इसके बारे में विस्तार से भी जाना नहीं चाहता, कभी अगले अगर हम बात चर्चा करें तो उस पर मैं चर्चा करना चाहूँगा। 67 से दुनिया को वार्न किया जा रहा है, और कोई साधारण लोग नहीं करें। 67 में क्लब ऑफ रोम बना था साइंटिस्टों का, उसने कहा कि जिस तौर तरीके से दुनिया रह रही है, या जो स्टीफन हॉकिंग लास्ट साइंटिस्ट मरे हैं दो तीन वर्ष पहले, तो अपने समय के दुनिया के सबसे बड़े फिजिस्ट, उन सब ने फोरकास्ट किया कि जो हमारी जीवन पद्धति है, हम जिस तरह से रह रहे हैं, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर जो ओवर पॉपुलेशन, जो हमने पॉल्यूशन से लेकर सब चीज़ें धरती के साथ खिलवाड़ की है, अगर यही होता रहा तो इंसान को अपने लिए दूसरा प्लेनेट खोजना पड़ेगा। इसलिए गांधी ने बहुत पहले हमें कहा था कि हमारी जीवन पद्धति कैसी होनी चाहिए, पर मैं उसमें भी नहीं जा रहा हूँ। ये बड़ा बदलाव है दुनिया में, उसका असर पार्लियामेंट में ही क्या सब में पड़ा है। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में पड़ा, एडमिनिस्ट्रेशन में पड़ा, मीटिंग्स में पड़ा, इलेक्शन पर पड़ा, जुडिशियरी पर पड़ा। कोई जीवन का क्षेत्र बताइए जो बचा हो। तो निश्चित तौर से बदले हुए समय में हमें अपने काम को बदल करके फिर पार्लियामेंट को रोल मॉडल बनना पड़ेगा। ये पार्लियामेंट के सारे सदस्यों के सामने चुनौती है।
बिल्कुल, तो ऐसे समय में कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक में जो parliamentarians हैं, जो सांसद हैं, उनका रोल आप किस तरह से देखते हैं?
मैंने एक बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ जो मुझे मिली और जो मुझे लगता है कि आज के संदर्भ में हमें चर्चा उसकी करनी चाहिए, मैंने कहा कि हर संकट एक बड़ा अवसर भी देता है, और ये संकट अगर अभूतपूर्व आया है तो भारत की क्या क्षमता है ये भी हमें एहसास हुआ है। वो संकेत है जहां से हमें नए रास्ते मिल सकते हैं। मैंने कहा कि मैंने 28 जून को, मैं पुराना आंकड़ा बता रहा हूं, आज सितंबर है, इसमें भारी फेरबदल हुआ है और जो संख्या 2 लाख रोज थी वो टेस्ट की 5 7 8 लाख के आसपास पहुंचने जा रही है। आईसीएमआर के डॉक्टर बलराम भार्गव ने 28 जून को एक लेख लिखा, उसमें लिखा कि एक माह पहले यानी मई में देश में कोविड 19 टेस्ट की क्षमता थी 555 लेबोरेटरीज में कुल 1 लाख, पर अब हर दिन 2 लाख टेस्ट हो रहे हैं, यानी सिर्फ एक महीने में मई से जून के बीच में अब तो 5 लाख चला गया, उससे अधिक। अब देश के हर जिले में लेबोरेटरीज है, ये जून में हो गया था, कुल 1000 लेबोरेटरीज हैं। इस तरह कोविड 19 के लिए स्वाब का स्थानीय उत्पादन शुरू हो, यह कोशिश शुरू हुई जब इसका आगमन हुआ। 3 कंपनियां अब प्रतिदिन 2 लाख स्वाब स्वयं बना रही हैं। लॉकडाउन के बावजूद VTM kit, virus collection swab kit का उत्पादन वर्ष में 5 लाख होता था, अब प्रतिदिन 5 लाख हो रहा है। See the change. और ये सब कैसे हुआ? और ये आंकड़े मैं जून के बता रहा हूं, मैं बार बार कहता हूं आपसे, सितंबर में और लीप फ्रॉग हुआ है, बहुत चीजें बढ़ी हैं।
Central drugs standard control organisation ने निवेश प्रस्तावों को तेज गति से स्वीकृति दी, व्यवस्था में गति आई। एक निजी कंपनी ने 10 million PCR test, polymerase chain reaction test और 5 मिलियन वायरल एक्सटेंशन किट बनाया। ये सब अत्यंत प्रतिकूल परिस्थितियों में हुआ जब लॉकडाउन था। तो भारत में सृजन की क्षमता, हर संकट में चाहे इंसान हो या समाज हो, उसके सृजन की क्षमता पैदा होती है। जापान सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद राख हो गया था, राख से उठ खड़ा हुआ और दुनिया की ताकत बन गया। अमेरिका का मार्केट उससे परेशान रहने लगा। तो भारत ने ये क्षमता दिखाया कि भारत में क्षमता है। अब भारत को इस क्षमता को कैसे शीर्ष पर जाए उसके तय करने की चीज तो पार्लियामेंट है ना। पार्लियामेंट में इन चीजों पर विमर्श हो कि कहाँ ऐसी संभावनाएं हैं जिसको हम खोलें कि भारत महाशक्ति बने और इन सारी चीजों को हम कैसे निपटे। क्योंकि दुनिया, आप याद रखिए कि समय और अवसर किसी की प्रतीक्षा नहीं करता। दुनिया बड़ी तेजी से बदल रही है। हमारे समय के सबसे बड़े जो एक तरह से फ्यूचरिस्ट कहते हैं अमेरिका वगैरह में, जो IT technology या बाकी और चीज़ों को जोड़कर देखते हैं कि दुनिया कितनी तेज़ी से बदल रही है। तो हमारे समय के सबसे बड़े, मुझे मैंने जिन्हें कहा जाता है कि restless genius, Wall Street Journal ने कहा, वो कुर्जविल है, जो फ्यूचरिस्ट माने जाते हैं। 2016 में उस व्यक्ति ने कहा कि हम अपने जीवन काल में यानी 30-40 वर्षों में वो बड़ा परिवर्तन देखेंगे जो 20,000 वर्षों में हुआ है। पिछले 20,000 वर्षों में दुनिया कितनी तेजी से बदली है। आप भी जानते हैं कि पिछले 25-30 वर्षों में दुनिया क्या हो गई। हम लोग जब दुनिया में पांव रखे थे तब हमने कल्पना नहीं की थी कि इस तरह की दुनिया मिलेगी। या मोबाइल फ़ोन, या डेथ ऑफ डिस्टेंस, या कंप्यूटर रिवोल्यूशन, इंफॉर्मेशन रिवोल्यूशन, दुनिया एक गांव बन गई, जीवन पद्धति बदल गई, बहुत सारी चीज़ें हुई। तो वो आदमी कह रहा है कि अब 20 वर्ष में, मैंने हम लोग 30-40 वर्षों में जो परिवर्तन हो रहा है उसका हम लोग उसकी कल्पना नहीं कर पाए हैं। क्या परिवर्तन हो रहा है? मोटे तौर पर हम आपको बता रहे हैं कि बायोटेक्नोलॉजी और नैनो टेक्नोलॉजी हमें कुछ क्षमता, हमें क्षमता देते हैं कि हम मानव शरीर और आसपास के संसार को मॉलिक्यूलर स्तर पर बदल लें और हम दीर्घजीवी हों। इंसान अब दीर्घजीवी, वो 400-500 वर्षों तक जीवित रहे, इसके शोध की खबरें आ रही हैं, ये चल रहा है। उसमें यह है कि कंप्यूटिंग क्षमता में अनंत वृद्धि और लागत खर्च में भारी कमी से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो बन रहा है वह अरबों गुना इंसान से इंटेलिजेंट होगा। तो वो समाज कैसा होगा, उसमें भारत कैसे रहेगा, उसमें हमारी जगह क्या होगी, ये तय करने का समय आज की परिस्थितियों में है, क्योंकि ऐसी परिस्थितियां आएंगी तो इसी तरह की चीज़ें हमें निकाल पाएंगी। लेकिन ये चीज़ें कि इंसान सिर्फ मशीन न बने, तो भारत की एक जो अध्यात्म की, भारत की एक जो आपसी संबंधों की जो परंपरा रही है, एक संवेदनशील समाज की परंपरा रही, वो भी कायम रहे, यानी हमारा जो विजडम रहा है वो भी बना रहे, ये टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट भी बना रहे, यह तय करने का काम तो पार्लियामेंट में होगा ना। तो ये नई अपॉर्चुनिटी जो आ रही है इकोनॉमी से लेकर सोशल क्षेत्र में, कल्चरल क्षेत्र में, नए ढंग से जगह बनाने में, पार्लियामेंट को मुझे लगता है मूल वो जगह है जो पूरे संसद को हम इस रूप में देखते हैं कि वो राह दिखाए पूरे देश को। तो ये राह दिखाने का काम इस अवसर में इस तरह की बहुत चीज़ें हैं जो संसद को, संसद के माननीय सदस्यों को करनी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि देश में ये चीज़ें होंगी।
सर, एक और बड़े डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूं तो देखिए, पार्लियामेंट्री पेपर्स जो हैं उनका भी अब जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो हार्ड कॉपीज़ के तौर पर नहीं होगा, सॉफ्ट कॉपीज़ अवेलेबल होंगी, मेंबर्स लॉग इन कर सकते हैं। ऐसे में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की आप कितनी उम्मीद देखते हैं?
हम चाहें या न चाहें, दुनिया बदल चुकी है, ये सिस्टम बदलेगा। हम चाहें या न चाहें, अब वो पुरानी दुनिया जो कोविड 19 के पहले की थी वो नहीं लौट रही है। ये एक से एक दुनिया के बड़े अध्येताओं ने, जो सीरियस जो रिसर्चर्स हैं, उन्होंने अपनी फाइंडिंग से बताया है। तो कार्य पद्धति चेंज होगा। अगर पेपर से मान लीजिए कई तरह की चीज़ें कहा जाता है, पेपर इंडस्ट्री से पॉल्यूशन बहुत क्रिएट होता है, जंगल बहुत कटता है, ये ये कोरिलेटेड इतनी सूझ है कि मैं उसमें नहीं जाना चाहता, पर ये चेंज इनएविटेबल है और इनएविटेबल जो चेंज है उसको जो स्वीकार समाज नहीं करेगा वो पीछे छूट जाएगा। तो निश्चित तौर से हमारे संसद में ये परिवर्तन होंगे, देश में हो रहे हैं। अब आप देख रही हैं ना कि कितनी चीज़ें, चाहे बिजनेस हो, स्टडी हो, किस नए ढंग से हो रही हैं, उसमें सारी चीज़ें, ये चीज़ें भी होंगी। और मुझे लगता है कि धीरे धीरे हम जैसे लोग जो पुरानी पीढ़ी के थे, जो इन कामों में बहुत दक्ष नहीं हैं, उन्हें बनना पड़ेगा, कोई रास्ता नहीं होगा, क्योंकि टेक्नोलॉजी तो बदलेगी ही। अब आप फर्ज करें कि टेक्नोलॉजिकल चेंज से जो समाज पीछे रह जाता है कृति जी, वो उसका इतिहास होता है, भविष्य नहीं होता। आज दुनिया में जिन देशों ने टेक्नोलॉजी के सहारे अपने को बदला वो आगे है। अमेरिका की ताकत क्या है? क्योंकि वो नॉलेज सोसाइटी है। पहले हमारे यहाँ माना जाता था जब, जब एक तरह से विचारों का आधिपत्य था, दुनिया को विचारों ने बदला, राजनीति को विचारों ने बदला, तो माना जाता था कि हमारे देश में काशी, पाटलिपुत्र या दक्षिण के वो या पुणे या ये सब ये सब एक तरह से केंद्र हैं विचारों के। आज तो सिलिकॉन वैली अमेरिका का तय करता है कि दुनिया किस नई पद्धति से जाने वाली है, नई पीढ़ी क्या करेगी। मैं तो बहुत मजाक में अपने मित्रों को कहता था जब थोड़ा मैं समझ पाया कि मार्क्स का विचार विचारों में दुनिया में वो सहमत हो सहमत हो उनसे अलग बात है, लेकिन बहुत दूर दूर तक घर घर तक फैला, सब कॉन्टिनेंट को पार करके गांव में देहातों में फैला, साम्य साम्यवाद आ रहा है, नई व्यवस्था आ रही है, नई ये सब चीज़ें सुनी हम लोगों ने। पर मार्क्स के उस विचार को भी जो दुनिया के घर घर तक पहुंचने में कामयाब हुआ था विचारों की दुनिया के दौरान, उसको पीछे छोड़ गया स्टीव जॉब का आईपैड। वो तो और घर घर पहुंच गया, विचार पीछे छूट गए। तो टेक्नोलॉजी, बाजार और कैपिटल पूंजी, ये तेजी से दुनिया को बदल रहे हैं। और बदलाव किस घड़ी में हम यहाँ पहुंच गए हैं, कोविड उसमें एक नई चीज़ आ गई है, उसका एक हस्तक्षेप हुआ है। अब दुनिया टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट से पीछे नहीं जा सकती, क्योंकि दुनिया के लोगों को उसका आनंद मिल गया है और बाजार और पूंजी उसके साथ है। तो बड़े प्रभावी ढंग से दुनिया को टेक्नोलॉजी बदलेगी। उस बदलती टेक्नोलॉजी में ये सब चीज़ें होंगी। अब हम जैसे जो पुराने लोग हैं उनको इसके अनुसार अपने को तैयार होना होगा, गढ़ना होगा, तभी हम समय के साथ तालमेल रख सकते हैं। देश की भी वही हालत होगी, हर देश की, कि उसको तालमेल रखने के लिए अपने को इस ढंग से आगे बढ़ना होगा।
जी बिल्कुल, और उसका प्रतिबिंब हमने अब सेशन में भी देखा कि किस तरह से साइमल्टेनियस इंटरप्रिटेशन भी हो रहा है, तीनों लोकेशन पे लोग बैठे भी हैं, एक साथ प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं। लेकिन अगर अब मैं Rajya Sabha की प्रोडक्टिविटी की बात करूं तो प्रधानमंत्री जी ने आपको बधाई देते हुए और सभापति जी ने भी लगातार प्रोडक्टिविटी और पॉजिटिविटी जो बढ़ी है उसके ऊपर ध्यान दिया। Rajya Sabha के काम का सफ़र, Rajya Sabha की प्रोडक्टिविटी का सफ़र जो है उसको आप किस तरह से देखते हैं?
दरअसल मैं आपको बहुत लेमैन लैंग्वेज में कुछ चीज़ें बताता हूँ। मैं जब संसद में आया तो आरंभिक कुछ समय तो मुझे संसद के कार्य पद्धति को और समझने में किस तरह से कानून बनते हैं ये लगा। पर जैसे मैं देखता था कि हमारे सांसद बहुत चिंतित रहते हैं, रोज़ सवाल उठाते हैं कि दुर्घटनाएं बहुत बढ़ रही हैं, सड़क दुर्घटनाएं बढ़ गई, यूथ्स बहुत बढ़ रहे हैं, सरकार कुछ कर नहीं रही है। फिर बीच में देखा कि ये पीआईएल का मामला हो गया, सुप्रीम कोर्ट रोज डायरेक्शन दे रहा है और हमारी संसद चिंतित रहती है, सवाल उठाती है कि क्यों कोर्ट और अदालतें इन चीज़ों में हस्तक्षेप करती है, वो हमारे विशेषाधिकार के क्षेत्र हैं, क्यों हस्तक्षेप करती है। रोड एक्सीडेंट से संबंधित बिल, रोड सेफ्टी से संबंधित बिल जो था उसकी मैं कमेटी में भी था। मैंने अध्ययन किया, मैं समझा कि शायद सतासी अट्ठासी के आसपास वो बिल आया था। उससे पहले वो उन्नीस सौ एक या दो का बिल है या उन्नीस सौ चौदह का है, बीच में दो एक बार परिवर्तन हुआ। इक्यानवे में कृति जी इस देश में बड़ा बदलाव हुआ, लिबरलाइजेशन हुआ इकॉनमी का। हम सहमत हों सहमत हो अलग बात है। जो 15-20 लाख गाड़ियां थी वो करोड़ों में पहुंच गई। गाड़ियों की संख्या इतनी बढ़ गई, दुर्घटनाएं बढ़ने लगी, लेकिन उसको रोकने के लिए हमने कानून नहीं बनाया जो संसद का काम था। वह कानून 2019 में पास होता है। 88 से आप जोड़ दें तो लगभग 22 वर्ष उधर, 19 वर्ष इधर, तो लगभग 30-40 वर्ष के आसपास। अब ऑटोमोबाइल रिवोल्यूशन देश में हो गया, आपने उदारीकरण कर दिया, गाड़ियों की संख्या बढ़ा दी, और जब 15-20 लाख कुल देश में गाड़ियां थी उस वक्त कानून बना हुआ है। क्या इस तरह से पार्लियामेंट को या पुराने ढंग से इस तरह से विधानों को अब चलने देना चाहिए? ये सोचने का विषय है। उसी तरह से मैं बताऊं, हमारे सांसद बहुत चिंतित रहते थे, मैं रोज सुनता था सबका कभी न कभी कि देश में खाद्यान्न में बहुत मिलावट हो रही है, दूध में बहुत मिलावट हो रही है, देश में दूध का उत्पादन इतना ही है, आपूर्ति उसकी सप्लाई इतनी है, यानी कई गुना। कहा जाता था कि दूध में कई चीज़ें मिला कर दी जाती हैं, यूरिया से लेकर जिसे कैंसर बहुत बड़े पैमाने पर मिलावटी चीज़ों से बढ़ रहा है, विदेशों में खाद्यान्न मिलावट पर फांसी तक की सख्त सजा है। हमारे यहाँ लगभग 50-54 वर्ष लग गए ये मिलावट के खिलाफ कानून बनाने में। कमेटी में गया, क्या हुआ मुझे अब उसी विस्तार में नहीं जाना चाहता। इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट का मतलब आपको बताऊं कि डाटा अगर आप पढ़ें तो जो ये आपका ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन में लॉस होता है उसमें से हर घंटे कई करोड़ में लॉस होता था देश का, पूरे साल में जोड़े तो कई हजार करोड़ का लॉस। कानून बनने में इतना समय लगा। वो सब कानून बना है हाल में 2014 के बाद। तो अब पार्लियामेंट को सुनना सोचना पड़ेगा, माननीय सदस्यों को सोचना पड़ेगा, और चाहे राज्यों की विधानसभा के लोग हैं उनको भी सोचना पड़ेगा कि क्या इस बदलती दुनिया में पुराने तौर तरीके से कानून बनाकर कि 50 वर्ष लग रहे हैं, 54 वर्ष लग रहे हैं, 34 वर्ष लग रहे हैं, 30 वर्ष लग रहे हैं, आज हालात गंभीर हुई और कानून हम 20 वर्ष बाद बनाएंगे, you will be left behind. और मैं अनेक उदाहरण आपको बता सकता हूं जो हुआ है, जो कानून हाल में पास हुए हैं 2014 के बाद, चाहे आईबीसी कोड, वो कानून तो आज़ादी के बाद बनना चाहिए था जब देश में करप्शन हुआ। अनेक ऐसी चीजें मैं आपको सूची बता सकता हूं जो कानून बहुत पहले देश की जरूरत थे। तो अब पार्लियामेंट को इस बदले समय में सोचना होगा कि दुनिया जब इतनी तेज रफ्तार से बदल रही कि हम अपने जीवन काल में 20,000 वर्षों का परिवर्तन देखने वाले हैं। लास्ट 20,000 वर्ष में भी इंसान इतना प्रगति किया है कि जो कई लाख करोड़ वर्षों में नहीं किया।
मूल प्रगति तो बीस हजार वर्षों की है, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन से लेकर के और बाकी चीजें आप देख लें। तो क्या दुनिया इतनी तेजी से बदलेगी और पार्लियामेंट पुराने तौर तरीके से चलेगी, पुराने माना से चलेगी? ये अब हमें सोचना होगा।
अब अगर मैं आपकी जर्नी की बात करूं, जर्नलिज्म, पॉलिटिक्स, दूसरा टर्म Deputy Chairman Rajya Sabha के, किस तरह से आप अपनी जर्नी, अपनी यात्रा देखते हैं?
मैं बिल्कुल एक देश का सामान्य आदमी, और मैंने आज कहा कि सचमुच जो प्रधानमंत्री जी ने मेरे बारे में कहा तो मेरा मन भर आया। मैंने कहा अनेक उदाहरण हैं साहित्य में, अंग्रेजी हो या हिंदी के साहित्य जो मैंने कुछ पढ़ा, कि जब कई बार ऐसी स्थिति होती है कि जो शब्द आपका साथ छोड़ देते हैं, तो मैं बिल्कुल एक सामान्य गांव और ऐसे गांव से आया, यह सही है कि जयप्रकाश नारायण जी की जन्मभूमि है, दो नदियों के बीच में गंगा और घाघरा। हम आधे समय वर्ष के बाढ़ में रहने को अभिशप्त होते थे, छह महीने पानी में ही रहते थे, एक फसल ही होती थी। पढ़ाई बहुत मामूली जगह से हमने शुरू की। हमने कभी उस गांव से लोग बाहर नहीं निकल पाते थे, गांव से ही जिंदगी शुरू होती थी, कई पीढ़ियां वहीं गुजर गईं। यह ईश्वर का संयोग था कि मैं वहां से निकला, पढ़ा, और मुझ जैसे सामान्य आदमी को माननीय प्रधानमंत्री जी ने, बाकी सभी दलों ने जो यह महत्व दिया, तो मेरा मन भर आया कि मैं बिल्कुल सामान्य और साधारण आदमी, मैं एक जो बिल्कुल सामान्य आदमी निकलता है और अपने एग्जिस्टेंस के लिए जो संघर्ष करता है वो मैं किया, आया, पढ़ा। पढ़ने पर सबसे पहले मैंने नौकरी की तलाश की। मेरी बीस इक्कीस वर्ष की उम्र रही होगी। टाइम्स ऑफ इंडिया का उन दिनों ट्रेनिंग जर्नलिस्ट स्कीम चला चलता था, जो बड़ा, जो बड़ा प्रेस्टिजियस माना जाता था, जिसमें कई IAS आईपीएस लोग गए। तो उन्नीस बीस वर्ष की उम्र में मेरा उसमें सिलेक्शन हो गया। आ, उसका रिटन टेस्ट होता था आ, दो जगह, दिल्ली में पहली बार हुआ, मेरी पहली दिल्ली यात्रा थी, फिर बम्बई में हुआ, और उसमें आ, बैठते थे जैसे अगे, रघुवीर सहाय, श्यामलाल, गिरिलाल जैन, धर्मवीर भारती, सब लोग हमारे Interview बोर्ड में थे। खुशवंत सिंह, हमारा सिलेक्शन हो गया था। टाइम्स में रहा बम्बई में, धर्मवीर उस वक्त की सबसे बड़ी पत्रिका थी, डॉक्टर धर्मवीर भारती हमारे संपादक थे। उसके बाद बम्बई शहर से थोड़ा मन हुआ तो मैं बैंक में अधिकारी बनकर चला गया, हैदराबाद में रहा, फिर पटना रहा, पर पत्रकारिता में फिर लौटने का मन बना। उस बीच रिजर्व बैंक में भी मेरा सिलेक्शन हो गया था, पर मैं गया नहीं। मैं पटना से कलकत्ता आनंद बाजार में चला गया। रविवार पत्रिका अपने समय की बड़ी प्रखर पत्रिका थी, उसमें रहा। उसके बाद इच्छा हुई कि नहीं, जयप्रकाश आंदोलन के प्रभाव से हम लोग परिवर्तन की पत्रकारिता करने के लिए आए थे, तो मैं एक छोटे और बंद प्राय अखबार को चुना, अपनी आर्थिक हैसियत जानते हुए कि मेरे पास पांव रखने के लिए पीछे कोई जगह नहीं थी जब मैंने ये निर्णय किया। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा अपनी पत्नी और परिवार को, उन्होंने कहा कि जो करना चाहते हैं करें, तो उत्साह था और जोश था। मैंने वैसे अखबार का काम संभाला जो मुश्किल से दो ढाई सौ कॉपी छपती थी। सबके सहयोग से टीम खड़ी हुई और वो अखबार बड़े अखबारों की चुनौतियों के सामने हर सम, मतलब प्रतियोगिता हुई, मुझे मेरे अखबार के सारे लोगों को बड़ी सैलरी देकर उठा ले गए, तोड़ ले गए, बहुत चीज़ें हुई, पर फिर भी वो अखबार नंबर एक बना रहा और 25-26 वर्ष में उसका संपादक रहा। उसने समाज पर गहरा असर डाला। उसने इतने बड़े बड़े मुद्दे उठाए कि देश दिल्ली में बैठे अनेक राजनेताओं को जेल के अंदर जाना पड़ा और बिहार से लेकर झारखंड में अनेक बड़े अधिकारियों से लेकर सबको। हमने कभी बदले की पत्रकारिता नहीं की, समाज को आगे ले जाने की पत्रकारिता की। उसमें गवर्नेंस फेल्योर से लेकर सबको मुद्दा बनाया और उस पत्रिका पत्रिका उस तरह की पत्रकारिता को लोगों ने जिस ढंग से पसंद किया, पूंजी की पत्रकारिता के मुकाबले, वो एक बड़ा अनुभव रहा मेरे जीवन में। और मैं मानता हूँ कि उसका श्रेय हमारी टीम को, उसका श्रेय हमारे साथ काम करने वाले सारे लोगों को, उसका श्रेय किसी हद तक ईश्वर को, जो अनसीन फोर्सेज हैं उनको। हम लोग तो काम करते रहे, मामूली काम करने वाले लोग थे, उस काम करके हम आगे आए। फिर चौदह से पार्लियामेंट्री जीवन मेरा शुरू हुआ। माननीय नीतीश जी ने अवसर दिया। कभी मैंने उनसे टिकट के लिए भी नहीं कहा था, पर ये उनकी सदा सहता कि मुझे उन्होंने कहा और मुझे पत्रकारिता में लगभग चालीस वर्ष पूरा करते हुए टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप से लेकर के आनंद बाजार और फिर छोटे अखबार को बड़ा खड़ा करके बना लेने का एक आत्मसंतोष था, तो लगा कि अब बदलना चाहिए, तो मैं संसदीय जीवन में आया। उसके बाद माननीय प्रधानमंत्री जी और सब लोगों ने मौका दिया, इस रूप में आपके सामने हूँ। पर मेरा एक पक्ष और है जो मैं ज़रूर कहना चाहूँगा। मैं जीवन के जितने सारे अ, अ, मतलब मानसिक तनावों, संकटों से गुजरा, जो अनिवार्य हर व्यक्ति के जीवन में होता है, तो मुझे भारत की जो असल आध्यात्म की परंपरा है उसे बड़ी ताकत मिली है। मैं तमिलनाडु के रमण महर्षि के आश्रम जाया करता था, आज से नहीं पच्चीस तीस साल वर्ष पहले से। मैं आ, आ, आपके पौंडीचेरी में महर्षि अरविंद के आश्रम जाता था, आ, आज भी जाना होता है। और इस तरह से रांची के योगदा मठ, जिन्होंने अद्भुत किताब लिखी ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी, महर्षि योगानंद जो अमेरिका में चले गए, जिनका एक बड़ा योगदा का की परंपरा है, मुंगेरी योग स्कूल, असल दुनिया में योग को पॉपुलराइज करने का काम वहाँ के लोगों ने किया, बड़े संतों ने किया है। रामकृष्ण मिशन बेलूर मठ से लेकर के और कलकत्ता में वहाँ जाने का, तो इन आध्यात्मिक जगहों से मेरा बड़ा गहरा और अनेक संतों से, वो सारे ये संत नहीं जो आज बाजार की दुनिया में दिखाई देते हैं, इन संतों से नहीं, जो भारत की असल आध्यात्मिक परंपरा रही है, उनसे बात करना, उन संतों से मिलना, उनमें से अनेक पर मैंने लंबा लिखा है, बार-बार लिखा है। उसने भी हमारे अखबार को बहुत ताकत दी। एक अमेरिकी संत मुझे मिले, राधानाथ स्वामी जी, जिनकी जर्नी बैक जर्नी होम शायद बड़ी मशहूर किताब है। ये ये वर्ल्ड फेम की किताबें हैं जो मैं बता रहा हूँ। कैसे मुश्किल से पंद्रह सोलह वर्ष का एक हिप्पी युवा, अमेरिकी युवा हिच हाइकिंग करते हुए लंदन से दूसरे देशों में पैदल चलते, दूसरे देशों को बस से चलते वो ही हिमालय वो व्यक्ति पहुंचते हैं और हिमालय में कैसे संतों से मिलते हैं। इन चीज़ों ने बड़ी ताकत दी। उनसे मैं जाकर मिला, उनको ढूंढ करके उनको फिर रांची ले गया। बहुत नए प्रयोग किए अनेक शीर्ष लोगों के, देश के पूर्व प्रधानमंत्री से लेकर पूर्व चीफ जस्टिस से लेकर अनेक ऐसे लोगों को मैं रांची, बिहार ले गया, पटना या अन्य जगहों पर जहां लोगों से संवाद कराया। आज टीवी में आप कार्यक्रम देखती हैं जब डिग्नेटरीज को बुलाकर सवाल जवाब करती हैं, मैंने तीस साल पहले उस अखबार में नए प्रयोग किए थे। इस तरह अनेक चीज़ें मुझे करने का मौका मिला, लेकिन मुझे आत्मिक संतोष बहुत मिला आपके आध्यात्म की दुनिया से। मैं आज भी केदारनाथ, बद्रीनाथ, उन इलाकों में बहुत मैं जाया करता हूँ।
जी बिल्कुल, और उसका रिफ्लेक्शन आने वाले दिनों में दिखेगा कि जिस तरह से आप प्रिसाइड करेंगे प्रोसीडिंग्स में Rajya Sabha के लिए। नई पारी के लिए, दूसरी पारी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद Rajya Sabha TV से बात करने के लिए।
बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद आपको कृति जी।